Hello friends, welcome to Engineering Code और आज हम AI में एक बिल्कुल छोटा सा टोपिक देखेंगे जिसका नाम है Agent तो Agent क्या होता है? तो Agent जो होता है वो इसको मिगदम इंसान की तरह समझ सकते हैं जैसे इंसान क्या करता है? इंवार्मेंट से किसी चीज को परसेप्ट करता है किसके तरह? Ear के तरह? Nose के तरह? Mouth यह जो tongue होता है उसके तरह क्या करता है? Persept करता है और फिर क्या करता है? उस पर think करता है फिर actuators actuators जैसे कि इंसानों में हम कह सकते हैं अपना हाथ हो गया, पैर हो गया यह क्या है? जिसे हम action ले रहे हैं उसको actuators कहते हैं, तो हम फिर action लेते हैं, बिल्कुल वैसी, AI में जो होता है, agent एक program है, जो कि environment को percept करता है sensor के तुरू, sensor अगर इंसान से हम compare करें, इसके respect मिलें, तो जैसे कि हमारा tongue हो गया, आख हो गया, ear हो गया, ये सब sensor हो जाते हैं, और actuators जिन से हम action लेते हैं, जैसे कि हा agent का काम यही होता है, environment को percept करना, think करना, फिर actuators के तुरू, axle लेना, अब इसका definition देख लेते हैं, agent is that program in term of AI, which perceives its environment through sensors and act upon it accordingly by using actuators, तो जो मैंने भी बताया था, कि environment को percept करता है sensor के तुरू, और actuators के तुरू, axle लेता है, वही लिखा है यहां पर, sensor क्या करता है, perceive the environment, और actuators क्य करते हैं, act करते हैं, mathematically हम बोल सकते हैं, कि मालने जिए कोई function है, तो P star tends to A, यहां पर P क्या है, sequence of percepts है, zero or more, percepts, और A क्या है, यहां पर action है, बस, तो यह बिल्कुल छोटा सा concept है,